हेलो फ्रेंड्स, मैं योगेश दीवान और आज हम बात करेंगे दोस्तों मार्च महीने के जो अंतिम वीक है उसके कुछ current affairs देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम आज देखेंगे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, जिसमें से हम पहला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। हाल ही में दो दिवसीय भारत अमेरिकी नौसैनिक अभ्यास PASSEX का समापन कहाँ हुआ है? ठीक है दोस्तों, जो PASSEX है वो नौसैनिक अभ्यास है दोस्तों, जो कि भारत और अमेरिका के बीच में होगा। तो इसके लिए हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों अटलांटिक महासागर, ऑप्शन नंबर बी है बंगाल की खाड़ी, ऑप्शन नंबर सी है प्रशांत महासागर, ऑप्शन नंबर डी है अरब सागर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों option number B. Option number B है दोस्तों बंगाल की खाड़ी, जो कि हाल ही में हुआ था बंगाल की खाड़ी में। ठीक है, तो इसका कुछ डिटेल्स देखेंगे दोस्तों हम। दो दिवसीय भारत अमेरिकी नौसैनिक अभ्यास PASSEX बंगाल की खाड़ी में संपन्न हुआ। ठीक है, अमेरिक भारत और अमेरिका के बीच किए गए दो दिवसीय नौसैनिक अभ्यास दोनों देशों की रक्षा और सैन्य साझेदारी में बढ़ती साझेदारी को दर्शाता है। ठीक है, और भारतीय नौसैनिक सॉरी नौसेना ने अपने युद्धपोत शिवालिक और लंबी दूरी के समुद्री गश्ती विमान पी एट आई को PASSEX अभ्यास में तैनात किया। तो इसको याद रखेंगे दोस्तों, क्या है, युद्धपोत शिवालिक है और विमान पी एट आई। ठीक है दोस्तों, जबकि अमेरिकी नौसेना की ओर से US Theodore Roosevelt carrier strike group में अपने भाग लिया। ठीक है, पहली बार भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को भी इस अभ्यास में शामिल किया गया। ठीक है दोस्तों, वायुसेना को भी पहली बार इसमें शामिल किया गया। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों हम। कभी-कभी समाचारों में वर्णित निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद बिलों के लिए राष्ट्रपति की शक्ति से संबंधित है? ठीक है दोस्तों, क्या दिया है, बिलों के लिए राष्ट्रपति की शक्ति से संबंधित है, उस अनुच्छेद को पूछा गया है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है अनुच्छेद 78, अनुच्छेद 126, अनुच्छेद एक सौ इक्यावन और डी में है दोस्तों अनुच्छेद 111। जो इसका राइट आंसर है दोस्तों उसको देखते हैं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों option number D. Option number D में है अनुच्छेद 111, जो कि बिलों के लिए राष्ट्रपति की शक्ति से संबंधित है। इसका डिटेल्स देख लेंगे दोस्तों। भारत के संविधान का अनुच्छेद 111 बिलों को स्वीकार करने की राष्ट्रपति की शक्ति से संबंधित है। राष्ट्रपति को विधेयक की स्वीकृति देना होगा। ठीक है दोस्तों, यदि राष्ट्रपति विधेयक पर अपनी सहमति देता है तो विधेयक को संसद के समक्ष पुनर्विचार के लिए प्रस्तुत किया जाएगा और यदि संसद एक बार पुनः इस विधेयक को पारित कर राष्ट्रपति को के पास भेजती है तो राष्ट्रपति के पास उस विधेयक को मंजूरी देने के लिए अतिरिक्त कोई अन्य विकल्प नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। अधिनियम दो हज़ार सॉरी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम 2021 के लिए अपनी सहमति दी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिल्ली सरकार के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र संशोधन अधिनियम 2021 के लिए अपनी सहमति दी है। ठीक है दोस्तों, अधिनियम में कहा गया है कि विधानसभा द्वारा बनाए गए किसी भी कानून में निर्दिष्ट सरकार शब्द राज्य उपराज्यपाल को प्रभावित करेगा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे दोस्तों, हाल ही में समाचारों में देखा गया दुशांबे शहर खालिस्तान की राजधानी है। ठीक है दोस्तों, दुशांबे शहर है जो है दोस्तों, इसमें हाँ, हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है किर्गिस्तान, ऑप्शन नंबर बी है उज्बेकिस्तान, ऑप्शन नंबर सी है ताजिकिस्तान, ऑप्शन नंबर डी है तुर्कमेनिस्तान। तो दोस्तों यहाँ पर बात किया गया है दुशांबे शहर को, तो जो इसका राइट आंसर है दोस्तों, इसका राइट आंसर है Tajikistan, option number C is right answer. ठीक है दोस्तों, इसके बारे में हम डिटेल से देख लेंगे क्यों चर्चा में था। ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे देश का सबसे बड़ा शहर है जो काफ़ी हद तक ताजिक आबादी से बना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर याद रखेंगे कौन पाए जाते हैं, ताजिक आबादी पाया जाता है। क्या है, यहाँ पर रहने वाले लोग हैं। और 2010 तक इनकी संख्या कितना था दोस्तों, आठ लाख तिरसठ हज़ार चार सौ था। ताजिकिस्तान देश मध्य मध्य एशिया में स्थित है। ठीक है दोस्तों, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान ये सभी देश हैं उसमें। और दक्षिण में अफगानिस्तान है, पूर्व में चीन है, उत्तर में किर्गिस्तान है और इसके पश्चिम में उज्बेकिस्तान है। ठीक है दोस्तों, इसको याद रखेंगे। और समाचारों में क्यों है, भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर दुशांबे में होने वाले अफगानिस्तान पर हार्ट ऑफ एशिया, ठीक है दोस्तों, heart of Asia Istanbul process, ठीक है, के नौवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन में भाग लेंगे, इसलिए क्या था न्यूज़ में था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। कभी कभी समाचारों में वर्णित श्री अमरनाथ गुफा मंदिर निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है?
ठीक है दोस्तों आ, क्यों अमरनाथ गुफा चर्चा में रहता है? क्योंकि यहाँ पर बहुत लार्ज अमाउंट में क्या है दोस्तों, श्रद्धालु पहुँचते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन दिया है फर्स्ट नंबर अनंतनाग जिला में है, ऑप्शन नंबर बी बारामूला जिला, ऑप्शन नंबर सी उधमपुर जिला, ऑप्शन नंबर डी है पुंछ जिला। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, इसका राइट आंसर बताएंगे। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों option number A is right answer, Anantnag जिला। ठीक है, इसके बारे में डिटेल से देखेंगे। अमरनाथ गुफा मंदिर जम्मू और कश्मीर में है। ठीक है, भारत के अनंतनाग जिले में स्थित एक हिंदू मंदिर है। ठीक है दोस्तों, गुफा कितना है, तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी मीटर है और फीट में देखेंगे तो बारह हज़ार सात सौ छप्पन फीट है। ठीक है दोस्तों, इसकी ऊंचाई पर स्थित है जो श्रीनगर <clears throat> से लगभग कितना है, एक सौ इकतालीस किलोमीटर दूर पहलगाम शहर से होकर जाती है। ठीक है दोस्तों, समाचार में क्यों था, अप्रैल 2021 से श्री अमरनाथ जी यात्रा के लिए तीर्थ यात्रियों का पंजीकरण शुरू हो गया है। ठीक है दोस्तों, और 28 जून को छप्पन दिनों की यात्रा शुरू होगी। ठीक है दोस्तों, इस बार क्या है, छप्पन दिनों की यात्रा होगा और 22 अगस्त 2021।
को रक्षाबंधन पर समाप्त होगा। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। नेक्स्ट है अंडमान और निकोबार में बिजली आपूर्ति परियोजना को कौन सा देश निधि प्रदान करेगा? ठीक है दोस्तों, इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमारे देश के द्वीपीय जो क्या है द्वीपीय द्वीप हैं। ठीक है, तो इसके लिए ऑप्शन ए है दक्षिण कोरिया, ऑप्शन नंबर बी है जापान, ऑप्शन नंबर सी है म्यांमार, ऑप्शन नंबर डी है सिंगापुर। ठीक है दोस्तों, तो क्या है इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, अंडमान और निकोबार में बिजली आपूर्ति परियोजना को जो निधि प्रदान करेगा वो देश है दोस्तों जापान। ठीक है, इसको याद रखेंगे, जापान है इसका राइट आंसर। इसका डिटेल्स देख लेंगे दोस्तों। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर बिजली आपूर्ति परियोजना जापान द्वारा वित्त पोषित की जाएगी। यह विकास अंडमान और निकोबार ए एंड एन में पहली बार आधिकारिक विकास सहायता अर्थात ओ डी ए परियोजना का हिस्सा है। यह अनुदान दो सौ छप्पन करोड़ रुपए का है। ठीक है दोस्तों, और इसका उद्देश्य है दोस्तों द्वीपों में बिजली की आपूर्ति को बढ़ाना, जिसमें खुले इंडो पैसिफिक के लिए द्वीपों की भू राजनीतिक और सामरिक स्थिति पर जोर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, इससे क्या है भू राजनीतिक जो होता है दोस्तों एक दूसरे देशों के बीच में, और सामरिक अर्थात क्या है स्ट्रेटेजिक जो है दृष्टि से क्या है काफ़ी मजबूत होगा दोस्तों। ठीक है, अनुदान बिजली प्रणाली स्टेबलाइजर स्टेबलाइजर्स की खरीद में सहायता करेगा, जो सौर उत्पन्न शक्ति से बेहतर उपयोग में सुधार होगा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किन दो देशों ने 25 साल के रणनीतिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ठीक है दोस्तों, अभी हाल ही में किया गया था रणनीतिक सहयोग समझौते, तो इसके हमें बताना है दोस्तों कौन सा राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए चीन और पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर बी है भारत और रूस, ऑप्शन नंबर सी है भारत और ईरान, ऑप्शन नंबर डी है चीन और ईरान। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों दो हमारे पास दो तीन ऑप्शन ऐसे लग रहे हैं कि शायद इनके बीच में हो सकता है, लेकिन जो इसका राइट आंसर है दोस्तों वो बताएंगे, जो हाल ही में हुआ था पच्चीस सालों के लिए हुआ है दोस्तों। ठीक है, और काफ़ी न्यूज़ में रहता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है दोस्तों इसका, तो देखेंगे इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, option number D is right answer. क्या है दोस्तों, सत्ताईस मार्च 2021 को चीन और ईरान के बीच पच्चीस साल के रणनीतिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। संधि का उद्देश्य दोनों राष्ट्रों के बीच संबंधों को प्रभावी रूप से समन्वित और गहरा करना है और ऊर्जा उद्योग, परिवहन सेवाओं और बंदरगाहों के क्षेत्र में निवेश के लिए एक डिजाइन स्थापित करेंगे, करने में क्या है मदद करेंगे। और इस समझौते में राजनीतिक अर्थव्यवस्था और रणनीतिक के विभिन्न पहलुओं और घटक शामिल हैं। पच्चीस वर्षीय रण, रणनीतिक सहयोग समझौता चीन के ट्रिलियन डॉलर बेल्ट और रोड इनिशिएटिव का हिस्सा है। ठीक है दोस्तों, काफ़ी चर्चा में रहता है चीन का जो है रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव पहल, और ईरान के चीन के साथ रणनीतिक समझौता करने का उद्देश्य क्या है दोस्तों, क्योंकि अभी क्या है दोस्तों, आप काफ़ी न्यूज़ में देखते रहते होंगे क्योंकि ईरान और संयुक्त राज्य अमेरिका का क्या है, हमेशा बहस रहता है, ठीक है। इस तरह से जो ईरान है ज़्यादातर चीन रूस के साथ लगाव बढ़ रहा है दोस्तों, ठीक है। इस प्रकार से याद रखेंगे। तो रणनीतिक पहल कितना है, पच्चीस सालों के लिए हुआ है, चीन के साथ हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, हाल ही में समाचारों में देखा गया मेरापी पर्वत कहाँ स्थित है, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए है इंडोनेशिया, ऑप्शन नंबर बी है मलेशिया, ऑप्शन नंबर सी है सिंगापुर, ऑप्शन नंबर डी है फिलीपींस, ठीक है दोस्तों। तो मेरापी पर्वत पूछा गया है, क्यों न्यूज़ में है, देखेंगे दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इंडोनेशिया में है, ठीक है दोस्तों, इंडोनेशिया में है मेरापी पर्वत, ठीक है। इस option number A is right answer. क्यों पर, क्यों चर्चा में था दोस्तों, इसको देखेंगे। मेरापी पर्वत एक शंक्वाकार ज्वालामुखी पर्वत है और मध्य जावा और योग्यकार्ता इंडोनेशिया के बीच में बीच की सीमा पर स्थित है, ठीक है दोस्तों। मेरापी पर्वत को इंडोनेशिया और जावानी भाषा में गुनुंग मेरापी कहते हैं। यह एक स्ट्रेटोवोल्केनो और है और इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। क्या है, इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। सबसे सक्रिय ज्वालामुखी का क्या है अर्थात मतलब क्या है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर इंडोनेशिया जो सक्रिय ज्वालामुखी है उसमें टाइम टू टाइम क्या है, भूकंप वगैरह ज्वालामुखी वगैरह आते रहता है, ठीक है दोस्तों। 1948 से अब तक लगातार समय समय पर विस्फोट करता आ रहा है, ठीक है दोस्तों। ज्वालामुखी दो हज़ार नौ सौ अड़सठ मीटर ऊंचा है। समाचारों में क्यों है, 27 मार्च 2021 को माउंट मेरापी ज्वालामुखी फिर से फट गया था, ठीक है दोस्तों, जिसने इसकी ढलानों से बड़ी मात्रा में राख, लावा और धुएं का उठता गुबार उत्पन्न किया, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर ये नहीं दिया है कि कितना जान माल का नुकसान हुआ था, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से याद रखेंगे, 27 मार्च में क्या है यहाँ पर ज्वालामुखी आया था, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मिताली एक्सप्रेस भारत और खालिस्तान के बीच चलने वाला एक नई ट्रेन है, ठीक है दोस्तों। तो इसका ऑप्शन दिया दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर बी है बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर सी है श्रीलंका, ऑप्शन नंबर डी है म्यांमार, ठीक है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, इसका राइट आंसर है option number B, option number B is right answer. क्या है दोस्तों, मिताली एक्सप्रेस क्या है, भारत और बांग्लादेश के बीच चलेगा। इसका डिटेल्स देख लेंगे, ठीक है दोस्तों। मिताली एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच चलने वाली एक नई यात्री ट्रेन सेवा है जिसे लोगों जिसे लोगों से लोगों की कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए शुरू किया गया है, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से पैसेंजर एक्सप्रेस होगा। हल्दीबाड़ी चिल्हाटी ट्रेन रिंग लिंक पर न्यू जलपाईगुड़ी और ढाका छावनी के बीच ट्रेन चलेगी, ठीक है दोस्तों। ट्रेन लिंक की शुरुआत भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को मजबूत करने का हिस्सा है, ठीक है दोस्तों। क्या है नेबरहुड पॉलिसी को, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को क्या है मजबूत करेगा, ठीक है। इससे क्या है दोस्तों, भारत का नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी का मतलब है भारत और पड़ोसी देशों के साथ अच्छा संबंध रखने से है, ठीक है दोस्तों। तो 27 मार्च 2021 को भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा संयुक्त रूप से यात्री ट्रेन का उद्घाटन किया गया था, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, हाल ही में समाचारों में देखी गई हाई हाइपनिया इंडिका और हाइपेनिया बुलेटा खालिस्तान की प्रजाति है। ठीक है दोस्तों, आ, <clears throat> सुनने में नया नाम लग रहा है। ठीक है, तो हाइपेनिया इंडिका और हाइपेनिया बुलेटा, ठीक है दोस्तों, वैज्ञानिक नाम है। तो किस प्रजाति का है? इसका ऑप्शन नंबर ए है मछली, ऑप्शन नंबर बी है कछुआ, ऑप्शन नंबर सी है समुद्री शैवाल, ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर बताएंगे दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी समुद्री शैवाल। ठीक है दोस्तों, समुद्री शैवाल जो है अभी चर्चा में था। ठीक है, क्यों चर्चा में था, क्या है देखते हैं दोस्तों डिटेल से। पंजाब के केंद्रीय विश्वविद्यालय बठिंडा के समुद्री जीव विज्ञानी ने समुद्री शैवाल की दो नई मूल प्रजातियों की खोज की है। ठीक है दोस्तों, जिन्हें समुद्री शैवाल भी कहा जाता है। प्रजातियों को हाइपेनिया इंडिका और हाइपेनिया बुलेटा नाम दिया गया है। समुद्री शैवाल जीनियस हाइपेनिया या लाल समुद्री शैवाल से संबंधित है और भारत के नाम पर इसे इंडिका नाम दिया गया है। ठीक है दोस्तों, ठीक है, भारत के नाम से क्या है, इंडिका नाम पड़ा है। और हाइपेनिया बुलेटा को इसके शरीर पर छाले जैसे निशान से इनका नाम मिलता है। ठीक है दोस्तों, और दमन और दीव और कन्याकुमारी के दीव द्वीप पर समुद्री शैवाल हाइपेनिया बुलेटा की खोज की गई थी। समुद्री शैवाल हाइपेनिया इंडिका तमिलनाडु में, कन्याकुमारी राजकुमार में सोमनाथ, पठान और शिवराजपुर से खोजी गई है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, G I S T sorry G I S A T one निम्नलिखित में से किस प्रकार का उपग्रह है? ठीक है दोस्तों, तो इसमें फर्स्ट दिया है पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, ऑप्शन नंबर बी है संचार उपग्रह, ऑप्शन नंबर सी है मौसम उपग्रह, ऑप्शन नंबर डी है ध्रुवीय उपग्रह। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर बताएंगे। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, क्या है, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, G I S A T. ठीक है दोस्तों, इसके बारे में डिटेल देख लेंगे। G I S A T first पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ई ओ एस के समूह के अंतर्गत आता है और जिसका अर्थ है जियो इमेजिंग सैटेलाइट। ठीक है दोस्तों, क्या है, जियो इमेजिंग सैटेलाइट। ठीक है, G I S A T Bharat द्वारा विकसित एक इमेजिंग उपग्रह वर्ग है। ठीक है, जो वास्तविक समय इमेजिंग के पास प्रदान करता है। ठीक है, इमेजिंग वास्तविक समय की निगरानी के साथ भूस्थिति कक्षा से होता है और दो समान उपग्रह बयालीस से तीन सौ अट्ठारह मीटर की रेंज में रिजोल्यूशन प्रदान करेंगे। ठीक है दोस्तों, समाचारों में क्यों है, श्रीहरिकोटा से 18 अप्रैल 2021 को लॉन्च होने वाला उपग्रह multi spectral multi resolution imaging उपग्रह को ले जाने में सक्षम होगा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। ठीक है दोस्तों, हाल ही में समाचारों में देखा गया टाइग्रे क्षेत्र, ठीक है, निम्नलिखित में से किस देश का हिस्सा है? ठीक है दोस्तों, क्या पूछा है? टाइग्रे क्षेत्र है किस देश का हिस्सा है? तो इसका ऑप्शन है दोस्तों फर्स्ट है जिबूती, बी है सोमालिया, सी है सूडान, डी है इथियोपिया। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों टाइग्रे क्षेत्र जो है अभी न्यूज़ में था, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इथियोपिया। ठीक है दोस्तों, क्या है? Ethiopia is right answer. इसका डिटेल देख लेते हैं दोस्तों। टाइग्रे क्षेत्र इथियोपिया के राष्ट्र का एक हिस्सा है जो अफ्रीकी महाद्वीप के पूर्वी भाग में स्थित है। ठीक है दोस्तों, आसपास और कौन कौन से देश है उसको याद रखेंगे। सोमालिया है, इरिट्रिया है, जिबूती है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से टाइग्रे क्षेत्र इथियोपिया के उत्तरी भाग में स्थित है और यह कुनामा, इरोब और टाइग्रे टाइग्रेयन लोगों की मातृभूमि है। ठीक है दोस्तों, या, याद रखेंगे क्या क्या है, आ, कुनामा, इरोब, ठीक है, और टाइग्रेयन लोगों की मातृभूमि है। टाइग्रे की राजधानी इसका सबसे बड़ा शहर मैकेले है। टाइग्रे की सीमा उत्तर में इरिट्रिया, पश्चिम में सूडान, दक्षिण में अमहारा क्षेत्र और पूर्व और दक्षिण पूर्व में अफार क्षेत्र से लगाती है लगती है। ठीक है, समाचारों में क्यों है? इरिट्रिया इथियोपिया के उत्तरी टाइग्रे क्षेत्र से अपने सैनिकों को बाहर निकालेगा, ठीक है, जो टाइग्रे युद्ध में संभावित सफलता होगी। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से क्या है, इरिट्रिया इथियोपिया के उत्तरी टाइग्रे क्षेत्र से क्या है दोस्तों, सैनिकों को बाहर निकालेगा, इसीलिए समाचार में था, जो कि टाइग्रे युद्ध में संभावित सफलता होगी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखेंगे, भारतीय बीमलाइन परियोजना किस देश के साथ साझेदारी में की गई है? ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है जापान, ऑप्शन नंबर बी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर सी है फ्रांस, ऑप्शन नंबर डी है इटली। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जापान। ठीक है, भारतीय बीमलाइन परियोजना किसके साथ है? जापान के साथ है। ठीक है दोस्तों, डिटेल देखते हैं। भारतीय बीमलाइन परियोजना जापान के साथ साझेदारी में की गई है और परियोजना के तीसरे चरण में है। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट सेकंड हो गया है। यह परियोजना सामग्री अनुसंधान के लिए एक सुविधा थी और इसे भारत जापान वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के तहत स्थापित किया गया था। ठीक है दोस्तों, परियोजना का प्राथमिक फोकस औद्योगिक अनुप्रयोग अनुसंधान था और 23 मार्च 2021 को शुरू किया गया था। ठीक है दोस्तों, Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research अर्थात J N C A S R Bangalore और साहा संस्थान द्वारा परियोजना का विकास और संचालन किया गया है। ठीक है दोस्तों, इसको याद रखेंगे कौन कौन से है, J N C A S R और बेंगलोर और साहा संस्थान द्वारा परियोजना का विकास और संचालन किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो बीमलाइन परियोजना याद रखेंगे जापान के साथ है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 प्रकाशित की है? ठीक है दोस्तों, ग्लोबल विंड रिपोर्ट। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, जेई रिन्यूएबल एनर्जी, बी है ग्लोबल एंड विंड काउंसिल, ठीक है, sorry global and energy council, ठीक है, और सी है वेस्टास, डी है एनेरकॉन। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर देखेंगे दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्या है? ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 किसने प्रकाशित किया था? Global wind energy council G W E C. ठीक है, इसका डिटेल देख लेते हैं दोस्तों। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल ने 25 मार्च 2021 को ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 प्रकाशित की। रिपोर्ट के निष्कर्षों के अनुसार वर्तमान में कुल वैश्विक पवन ऊर्जा क्षमता को सात सौ तिरालीस गीगावाट तक बढ़ा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, इसको याद रखेंगे, जो प्रति वर्ष एक दशमलव एक बिलियन टन से अधिक कार्बन डाइऑक्साइड से बचने में दुनिया को सहायता प्रदान कर रहा है। ठीक है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में परमाणु सक्षम सतह से सतह पर मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल शाहीन वन ए का सफल परीक्षण निम्न में से किस देश द्वारा किया गया है? ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे जो बैलिस्टिक मिसाइल है क्या है, इसका नाम है Shaheen A sorry one A. ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है दोस्तों, ए है अफगानिस्तान, बी है ईरान, ऑप्शन नंबर सी है पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर डी है भारत। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है शाहीन वन ए मिसाइल का सफल परीक्षण किया था, देश है पाकिस्तान। ठीक है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे सबसे क्या है शत्रु वाला देश है और आ, हमारे भाई भी हैं। ठीक है दोस्तों, आ, इस टाइप से इसके डिटेल देखते हैं दोस्तों। पाकिस्तान ने 26 मार्च 2021 को परमाणु सक्षम सतह से सतह पर मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल शाहीन वन ए का सफल परीक्षण किया है। ठीक है, कब किया था? 26 मार्च को। ठीक है दोस्तों, इस मिसाइल की रेंज 900 किलोमीटर है। ठीक है, इस मिसाइल में एक परिष्कृत और उन्नत मार्गदर्शन प्रणाली शामिल है। ठीक है दोस्तों, काफ़ी उन्नत किस्म का है जो इसे अत्यधिक सटीक मिसाइल प्रणाली बनाती है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है Shaheen one A. Next question देखते हैं, सॉरी याद ही हो पाया। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पर पूरा नहीं है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर पूछा गया था वैसे कांगो जो गणराज्य है, ठीक है, वहाँ का वर्तमान अभी हाल ही में राष्ट्रपति चुनाव हुआ था। ठीक है, तो वहाँ पर किसे बनाया गया है? यहाँ पर ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है डेनिस ससय ससौ नगेसो, बी है अल्फोंस मासम्बा डेबट और सी है पास्कल लिसोबा और डी है दोस्तों मैरियन नगौबी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों डेनिस ससौ नगेसो। ठीक है, तो इसका जो देखते हैं दोस्तों डिटेल्स क्या था। कांगो राजनेता डेनिस ससौ नगेसो पुनः अट्ठासी दशमलव पाँच सात प्रतिशत वोट के साथ कांगो गणराज्य के राष्ट्रपति चुने गए हैं। ठीक है दोस्तों, काफ़ी इम्पोर्टेंट है दोस्तों। क्यों? क्योंकि इतना जो क्या है अट्ठासी दशमलव पाँच पाँच सात परसेंट वोट जीतना बहुत ही अपने आप में बहुत काबिलियत की बात है, ठीक है। चुने गए वह छत्तीस वर्षों से देश पर शासन कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों एक चीज़ कॉमन है, अफ्रीका गणराज्य में है, ठीक है। यहाँ पर जो राष्ट्रपति बनता है वही काफ़ी सालों तक बनते आता है, ठीक है दोस्तों। और क्या है सबसे मेन यहाँ पर काफ़ी सालों तक इसमें रह जाते हैं, ठीक है। और साथ में कई बार दोस्तों यहाँ पर देखे होंगे आपको क्या है सैन्य शासन तक लागू करना पड़ जाता है, ठीक है। इस प्रकार से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वह छत्तीस वर्षों से देश पर शासन कर रहे हैं। उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने पहली बार राष्ट्रपति चुनाव जीता और उन्नीस सौ बयानवे नब्बे तक लगातार तीन बार शासन किया, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखेंगे, वर्ष 2021 का रथबोन फोलियो पुरस्कार किसने जीता है, ठीक है। वर्ष 2021 का रथबोन फोलियो पुरस्कार, ठीक है दोस्तों। तो इसका ऑप्शन नंबर ए है रेमंड एस्ट्रोबस एंट्रोबस, ठीक है। बी है कार्मेन मारिया मचाडो, सी है जॉन मैग्रेगर और डी है वेलेरिया लुइसेली, ठीक है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर देखेंगे दोस्तों, इसका राइट आंसर है मा, कार्मेन मारिया मचाडो, ठीक है दोस्तों। Option number B is right answer, ठीक है। वर्ष 2021 के रथबोन फोलियो पुरस्कार को कार्मेन मारिया मचाडो और उनके उनके संस्मरण, ठीक है, इन द ड्रीम हाउस, ठीक है, ए ए मेमायर के लिए प्रदान किया गया है, ठीक है दोस्तों। किसके लिए प्रदान किया गया है? In the dream house a memoir के लिए, ठीक है, जो 2019 में जारी किया गया था। रथबोन फोलियो पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला एक सम्मान है, ठीक है दोस्तों। याद रखेंगे किसके क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य क्षेत्र में। और इसे द फोलियो सोसाइटी द्वारा शुरू किया गया था, जो वर्ष 2014-15 में लंदन में स्थित एक प्रशासक है, ठीक है दोस्तों। किसके द्वारा दिया जाता है? द फोलियो सोसाइटी के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, हाल ही में समाचारों में देखी गई स्वेज नहर कहाँ स्थित है, ठीक है दोस्तों। स्वेज नहर काफ़ी चर्चा में था अभी, तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसराइल, ऑप्शन नंबर बी है लीबिया, ऑप्शन नंबर सी है मिस्र, ऑप्शन नंबर डी है सूडान, ठीक है दोस्तों। इसका राइट आंसर है कहाँ स्थित है स्वेज नहर, तो यह है दोस्तों मिस्र में, ठीक है। Option number C is right answer. इसके बारे में डिटेल्स देखते हैं। स्वेज नहर स्वेज के इस्तमुस में मिस्र में स्थित है और लाल सागर और भूमध्य सागर के बीच एक संपर्क लिंक है, ठीक है दोस्तों। तो किन दो सागर को जोड़ता है? लाल सागर और भूमध्य सागर को, ठीक है। यह एक कृत्रिम समुद्री स्तरीय जलमार्ग है जो एशिया कृत्रिम है, ठीक है, जो एशिया और अफ्रीका को भी विभाजित करता है, ठीक है दोस्तों। समाचारों में क्यों है? दुनिया के सबसे बड़े जहाज़ों में से एक द एवर गिवन, ठीक है, जहाज स्वेज शहर के समीप नहर में फंस गया था, जिससे पिछले छः दिनों से यातायात बाधित हो गया था, ठीक है दोस्तों। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि छः दिनों तक क्या है यातायात बाधित हो गया, इसके कारण काफ़ी देश के जो है समुद्री व्यापार होता है तो इसके थ्रू होता है दोस्तों, ठीक है। तो इस प्रकार से काफ़ी इम्पोर्टेंट था द एवर गिवन गिवन जहाज़ को भी याद रख सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। निसार एक U U sorry S U V के आकार का उपग्रह है जिसे संयुक्त रूप से खालिस्तान की अंतरिक्ष एजेंसियों द्वारा विकसित किया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। निसार, इसको याद रखेंगे, निसार है। तो ऑप्शन नंबर ए है अमेरिका और रूस, रूस और भारत, सी है ईरान और भारत, डी है यूएस और भारत। तो दोस्तों निसार एक क्या है, एसयूवी के आकार का उपग्रह है, ठीक है दोस्तों, जिसे संयुक्त रूप से किसके द्वारा आ, क्या है विकसित किया जा रहा है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, option number D is right answer. क्या है, यूएस और भारत के द्वारा क्या है विकसित किया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। डिटेल देखते हैं। NASA ISRO synthetic aperture radar, जिसका पूरा नाम है NASA ISRO synthetic aperture radar, जिसको निसार बोलते हैं, एक एसयूवी के आकार का उपग्रह है जिसे संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के अंतरिक्ष एजेंसियों द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया जा रहा है। समाचारों में क्यों था? निसार को एक टेनिस कोर्ट के लगभग आधे आकार के क्षेत्रों में अर्थात 0.4 इंच के रूप में पृथ्वी की सतह में परिवर्तन को मापने के लिए नियोजित किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से आ, क्या है आ, समाचारों में था दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट है दोस्तों ये देखते हैं आशा भोसले, बी है लता मंगेशकर, सी है मीना खादीकर और डी है उषा मंगेशकर, ठीक है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों option number A Asha Bhosle, ठीक है दोस्तों। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, ठीक है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2020 को महान गायिका आशा भोसले को दिया गया था। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है, ठीक है दोस्तों। यह यह पुरस्कार उन्नीस सौ छियानबे में महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य के प्रतिष्ठित व्यक्तियों के विशिष्ट कार्य और उपलब्धियों को पहचानने के लिए स्थापित किया गया था। तो कब स्थापित किया गया था दोस्तों? उन्नीस सौ छियानबे को, ठीक है। विशिष्ट कार्य के लिए विशिष्ट व्यक्तियों को, ठीक है, प्रतिष्ठित व्यक्तियों को दिया जाता है जो विभिन्न क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो क्या है, विभिन्न क्षेत्रों में दिया जाता है और इस प्रकार इस पुरस्कार के तहत 10 लाख रुपए का नगद पुरस्कार और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन विश्व विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता है, ठीक है दोस्तों। विश्व विकास रिपोर्ट यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ऑप्शन नंबर बी है विश्व बैंक, ऑप्शन नंबर सी है विश्व व्यापार संगठन, ऑप्शन नंबर डी है आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, ठीक है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों विश्व बैंक, ठीक है। विश्व बैंक जो है विश्व विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता है, ठीक है दोस्तों। तो इसको देखेंगे, इसका डिटेल्स। विश्व विकास रिपोर्ट 1978 से विश्व बैंक द्वारा प्रकाशित की गई है। ठीक है दोस्तों, कब से प्रकाशित किया जा रहा है? 1978 से। इस वर्ष रिपोर्ट 24 मार्च 2021 को विश्व विकास report 2021 data for better lives शीर्षक के साथ प्रकाशित की गई थी। ठीक है दोस्तों, कई बार थीम्स पूछ लेते हैं, इसका याद रखेंगे क्या है, डेटा फॉर बेटर लाइव्स। ठीक है, शीर्षक था। रिपोर्ट निम्न आय वाले देशों में रहने वाले व्यक्तियों पर बदलते डेटा परिदृश्य के उच्च जोखिम और क्षमता का विश्लेषण करता है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा घोषित स्वर्ण जयंती फेलोशिप किस देश पर केंद्रित है? ठीक है दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा क्या घोषित किया जाता था, गया था? स्वर्ण जयंती फेलोशिप। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए ऑप्शन नंबर ए है भूटान, ऑप्शन नंबर बी है नेपाल, ऑप्शन नंबर सी है श्रीलंका, ऑप्शन नंबर डी है बांग्लादेश। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बांग्लादेश। ठीक है दोस्तों, इसका डिटेल देख लेते हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा घोषित स्वर्ण जयंती फेलोशिप बांग्लादेश पर केंद्रित है। फेलोशिप भारतीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा दी गई एक वार्षिक अनुसंधान फेलोशिप है। ठीक है, फेलोशिप को युवा वैज्ञानिकों द्वारा मौलिक या व्यावहारिक विषयों में किए गए उत्कृष्ट और उल्लेखनीय शोध के लिए दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से याद कर, रखेंगे किस क्षेत्र में दिया जाता है, वैज्ञानिकों द्वारा मौलिक या व्यावहारिक विषयों के लिए किए गए उत्कृष्ट उल्लेखनीय शोध के लिए दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखेंगे, हाल ही में समाचारों में देखा गया सतकोसिया टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? काफ़ी चर्चा में रहता है दोस्तों। ठीक है, सतकोसिया टाइगर रिजर्व जो है, अब ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए है Madhya Pradesh, option number B है राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी है झारखंड, ऑप्शन नंबर डी है ओडिशा। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ओडिशा। ठीक है, ओडिशा में सतकोसिया टाइगर रिजर्व है, और भी हैं दोस्तों जैसे सिमलीपाल है। ठीक है, और यहाँ पर चिल्का झील वगैरह है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल से देख लेते हैं। सतकोसिया टाइगर रिजर्व एक बाघ अभ्यारण्य है जो ओडिशा के अंगुल जिले में स्थित है। ठीक है दोस्तों, कभी कभार जिला भी पूछ लेता है। यह टाइगर रिजर्व नौ सौ अट्ठासी दशमलव तीन शून्य वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को कवर करता है। उन्नीस सौ छिहत्तर में सतकोसिया गार्ज वन्यजीव अभ्यारण्य बनाया गया। ठीक है, और 2007 में सतकोसिया टाइगर रिजर्व नामित किया गया। ठीक है दोस्तों, 2007 से सतकोसिया टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। समाचार में क्या है, ओडिशा ने पाँच साल की एक बाघिन को वापस भेज दिया है जिसने सतकोसिया टाइगर रिजर्व में 28 महीने कैद में बिताए हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से क्या है खबरों में था दोस्तों। नेक्स्ट देखेंगे, किस देश ने हाल ही में गर्भपात शोक छुट्टी कानून पारित किया है? ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देश पूछ रहा है, गर्भपात शोक छुट्टी का क्या है कानून पास किया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए है स्वीडन, ऑप्शन नंबर बी है भारत, ऑप्शन नंबर सी है New Zealand, option number D है जापान। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर जो है, सॉरी, इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी न्यूजीलैंड। ठीक है दोस्तों, इसका डिटेल्स देख लेते हैं। न्यूजीलैंड ने हाल ही में गर्भपात शोक छुट्टी कानून पारित किया है, जिसके अनुसार माताओं और उनके सहयोगियों के पास किसी भी स्थिति में गर्भपात होने पर कर्मचारियों को पेड लीव देने का प्रावधान है। ऐसा कानून पारित करने वाले भारत पहला देश था, ठीक है दोस्तों, और अब न्यूजीलैंड ऐसा करने वाला दुनिया भर में दूसरा देश बन गया है, ठीक है दोस्तों। पहला देश कौन था? भारत था दोस्तों। तो इस प्रकार से काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। दूसरा देश क्या है? न्यूजीलैंड है, जिसने पेड लीव के लिए कानून पारित किया है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन कौन सा राष्ट्रपति द्वारा किसी सत्र को स्थगित करने की शक्ति से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन सा राष्ट्रपति द्वारा किसी सत्र को स्थगित करने की शक्ति से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। पूछ रहा है क्या, सत्र स्थगित करने की शक्ति कौन से अनुच्छेद में है? तो ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों अनुच्छेद इकसठ दो बी, बी है अनुच्छेद एक सौ तिरालीस दो बी, ऑप्शन नंबर सी है अनुच्छेद पचासी दो बी, अनुच्छेद डी है, सॉरी डी नंबर है अनुच्छेद छियालीस दो बी, ठीक है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर बताएंगे। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सी नंबर, ऑप्शन सी है अनुच्छेद पचासी दो बी, ठीक है दोस्तों। इसके बारे में डिटेल्स देख लेंगे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचासी के तहत धारा दो बी भारत के राष्ट्रपति को एक सत्र को स्थगित करने की शक्ति देता है। भारत के राष्ट्रपति के पास भारत के संविधान के अनुच्छेद पचासी दो बी के अनुसार लोकसभा भंग करने की शक्ति है, ठीक है दोस्तों। क्या है, लोकसभा कोई भंग भंग कर सकता है दोस्तों राष्ट्रपति, ठीक है। राज्यसभा क्या है, वो स्थायी सदन होता है। सत्रावसान एक सत्र के अंत को संदर्भित करता है, ठीक है दोस्तों। क्या है, एक सत्र के अंत को संदर्भित करता है सत्रावसान। एक सत्र के प्रोग्रेशन और, और रिसर्विस के बीच की समय सीमा को अवकाश के रूप में जाना जाता है, ठीक है। समाचारों में क्यों है, हाल ही में सत्रहवीं लोकसभा का पांचवा सत्र राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा स्थगित किया गया है, ठीक है दोस्तों। क्यों चर्चा में था, सत्रहवीं लोकसभा का पांचवा सत्र राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा स्थगित कर दिया गया था, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। एक महिला के नेतृत्व वाले स्टार्टअप का नाम क्या है जिसने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कम लागत वाली इंटरनेट सेवाएं विकसित की हैं, ठीक है दोस्तों। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है मायरा, ऑप्शन नंबर बी है शटल, ऑप्शन नंबर सी है इनक्रेड, ऑप्शन नंबर डी है एस्ट्रम, ठीक है दोस्तों। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्या है, महिला नेतृत्व वाला स्टार्टअप है, क्या है जो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कम लागत वाली इंटरनेट सेवाएं विकसित की हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी है क्या है, एस्ट्रम, एस्ट्रम is right answer, ठीक है दोस्तों। इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। महिलाओं के नेतृत्व वाले स्टार्टअप एस्ट्रम ने एक अभिनव वायरलेस उत्पाद विकसित किया है जो टेलीकॉम ऑपरेटरों को उपनगरीय और ग्रामीण क्षेत्रों में कम लागत वाली विश्वसनीय इंटरनेट सेवाएं प्रदान देने में मदद करेगा, ठीक है दोस्तों। एस्ट्रम ने एक वायरलेस उत्पाद विकसित किया है जो एक लागत पर फाइबर जैसे बैंडविड्थ प्रदान करता है जो फाइबर की लागत का एक अंश है। नया उत्पाद दूरसंचार ऑपरेटरों को ग्रामीण और उपनगरीय क्षेत्रों में कम लागत वाली विश्वसनीय इंटरनेट सेवाएं देने में मदद करेगा। गीगा मैश नामक वायरलेस उत्पाद दूरसंचार ऑपरेटरों को पाँच गुना कम लागत पर गुणवत्ता उच्च गति वाले ग्रामीण दूरसंचार बुनियादी ढांचों को तैनात करने में सक्षम बनाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्या है, गीगा मैश नामक वायरलेस उत्पाद जो है बनाया गया इन, इनके द्वारा। ठीक है, जो कि दूरसंचार ऑपरेटरों को पाँच गुना कम लागत पर गुणवत्ता उच्च गति वाले ग्रामीण दूरसंचार बुनियादी ढांचों को तैनात करने में सक्षम बना सकता है। ठीक है दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखेंगे। क्या है इस स्टार्टअप का नाम, स्ट्रम। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, सॉरी, ठीक है दोस्तों, इस प्रकार आज हमारा ये टोटल 25 क्वेश्चन देख चुके हैं दोस्तों। ठीक है, आ, जो कि मार्च महीने के लास्ट वीक का current affairs था। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार और यहाँ पर आ, बोलूँगा दोस्तों कि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि कुछ भी अपडेट हैं मुझसे रिलेटेड आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। और दोस्तों लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, जय हिंद, धन्यवाद।